हाथ पर मोली बान्धने की जो विधी होती है मंदिर जाते हैं तो हाथ में मोली बानते हैं वो क्यों बानते हैं तीसरा घर हाथों का है तीसरा घर यानी कि कंद्धे और हाथ और तीसरे घर में लाके मंगल को स्थापित किया यानि कि फोर्स को एड़ किया तो आदमी अपने आपको बलवान महसूस करता है शक्ती उसे प्राप्त होती है उसे ऐसा लगता है कि मेरे अंदर फोर्स है मुली इसलिए बांदी हाथ पे लाल रंग की ये प्रभाव देती है क्यूं कोई तिलक लगाके केसर का क्यूं कोई तिलक लगाके चंदन का क्यूं कोई तिलक लगाके लाल रंग का क्या रिजल्ट ले लेते है क्यूं से पर रख्यू ही कैप एक कई दफार लोगों को रिजल्ट दे जाती है एक एक चीज एक एक सार एक एक रेमिडी रोल प्ले करती है आपकी लाइफ में कैसे वो रोल प्ले कर रही है उसको डी कोड करते आना चाहिए तब पता चलेगा कि आस्ट्रोलोजी और प्लैनिट कहां रोल प्ले कर रहे है ये वो जिस्ट है ये वो सार है एक एक हर व्यक्ति की हमारे प्रधान मंत्री जी कुछ शब्दों का उप्योग लगातर करते हैं भाईयो बेहनो और मित्रो भाईयो बेहनो और भाईयो बेहनो यानि की तीसरा घर मित्रो यानि की ग्यार्मा घर तीसरा गर और ग्यारमा गर उनका हमेशा प्रभल रहता है तीसरा और ग्यारमा गर हमेशा प्रभल रहता है पूरी देश को भगवे रंग में कनवर्ट कर दिया पूरे देश को कुछ हिस्से बाकी रह गए सिर्फ शब्दों के उच्चारन से कैसे कुंडली के प्रभावों को बदला जा सकते ये आपको डीकोड खुद करना है इसको पकड़ लेना है इस सार को कोई भी गतिविदी हो रही है कोई भी एक्टिविटी हो रही है कैसे हो रही है क्या रोल प्ले कर रही है यह decode करते चलोगे आप देखोगे प्रभाव देखोगे अपने आप देखोगे कि इस रंग के कप शर्ट डालता हूँ तो अच्छा फील करता हूँ काम बन जाते हैं इस रंग की लिपस्टिक लगाती हूँ तो यह हो जाता है अच्छल मैं वो remedies का काम करती है बताया था तो मैं हफते की हिसाब से नता सोमवार को मैं वाइट कलर पहनती हूँ क्या इसका भी कुछ रीजन है Tuesday को रेड नहीं ऐसा नहीं करना इस तरीके तो आप हर रोज सोमवार को सफेद मंगलवार को लाल उद्वार को हरा यह ठीक उसी तरीके से हो गया जिस तरीके से पंच तत्वों की दिशाओं में अलग-लग रंग पुतवा दिये इदर यह भी कर लो इस दिशा में जल की दिशा है तो नीला कर लो वायू की दिशा है तो हरा कर लो अगनी की दिशा है तो लाल कर लो अर्थ की दिशाय तो पीला कर लो वेस्ट की दिशाय तो सफेद कर लो एक दिन को पर्टिकुलर एक चीज का उप्योग करना अपने फाइदे के लिए वो एक अलग बात है पर किसी चीज पर बंद जाना वो एक अलग बात है वो एक अलग शाइदे के लिए पर लो पर खेदे किसी तो सब्सक्राइदे कर दो